हेलो जैन दोस्तों, एक गुड न्यूज़ है सभी कैंडिडेट्स के लिए जिनका भी एसएससी के इस नई वेबसाइट पर ओटीआर करने में कोई भी समस्या आ रही थी, जैसे वन टाइम रजिस्ट्रेशन कंप्लीट नहीं हो पा रहा था या एसएससी की जो भी भर्ती आई हुई है उसके लिए आवेदन नहीं कर पा रहे थे, एरर इनवैलिड क्रेडेंशियल्स ऐसी कोई भी समस्या आ रही थी अगर आपको पहले, तो आप एक बार अभी ज़रूर ट्राई करें लॉगिन करने के लिए, आपका लॉगिन हो पाएगा। क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट का कमेंट आ रहा है कि उनका जो है नहीं हो पा रहा था और अभी जो है वो कर पा रहे हैं, उनका रजिस्ट्रेशन भी कंप्लीट हो गया और वो जो है एसएससी की जो भी भर्ती है उसके लिए आवेदन भी कर पा रहे हैं, साइट जो है अच्छे से वर्क कर रहा है और एसएससी ने वेबसाइट में जो है सुधार लाया है, सुधार किया है और वेबसाइट जो है अब अच्छे से थोड़ा वर्क कर रहा है। बाकी आप लोग जब लॉगिन करना चाहो या ओटीआर करना चाहो तो मैं आपको सलाह दूंगा आप पीसी या लैपटॉप में ट्राई करो, क्योंकि कुछ कैंडिडेट्स के कमेंट थे कि उन्होंने पीसी या लैपटॉप में किया, फ़ोन में नहीं हो पा रहा था। तो आप पीसी या लैपटॉप में ट्राई करें, अगर आपके पास नहीं है तो आप लोग कैफ़े चले जाएँ, कैफ़े में जाके ट्राई करें और आपका हो जाएगा। क्योंकि एसएससी ने जो है साइट को ठीक किया है, सुधार लाया है, बदलाव लाया है, तो इस वजह से ऐसा हो पा रहा है। क्योंकि कल तक संभव नहीं था, कल तक नहीं हो पा रहा था, बिल्कुल भी नहीं हो पा रहा था। मैंने भी बहुत सारे कैंडिडेट का जो है कोशिश किया था लॉगिन करने का, लेकिन इनवैलिड वाली समस्या आ रही थी। लेकिन ये सब कैंडिडेट के साथ नहीं था, सारे कैंडिडेट के साथ नहीं था, क्योंकि मेरा कल भी लॉगिन हो रहा था और आज भी लॉगिन हो पा रहा है। यहाँ देखिए माई डैशबोर्ड का ऑप्शन है, मेरा अभी भी यहाँ पे लॉगिन है और मुझे कोई समस्या नहीं आई शुरू से भी। तो सारे कैंडिडेट के साथ ऐसा नहीं था, लेकिन अधिकतर कैंडिडेट के साथ समस्या था कुछ ना कुछ। और जिन कैंडिडेट्स ने इधर हाल फिलहाल में मतलब 4 से 5 दिनों में कोशिश की करने की, तो उनको बहुत ज़्यादा समस्या आई है सर्वर से जुड़ी। लेकिन एसएससी ने इस पर काम किया है। और सबसे बड़ा रीज़न ये है कि कल तक संडे था और कल तक एसएससी का ऑफिस बंद था, पूजा भी था, शिवरात्रि थी, इस वजह से एसएससी का ऑफिस बंद था 3 से 4 दिन। और आज जो है एसएससी का ऑफिस खुला, तो एसएससी ने जो है बहुत सारे मेल और हेल्पलाइन नंबर पे कॉल जो आ रहे थे उनको देखा, तो उनको लगा कि समस्या जो है बहुत ज़्यादा है, बहुत कैंडिडेट परेशान है अपनी समस्या को लेके, एसएससी की जो इस वेबसाइट पे समस्या आ रही है, ग्लिच है, इसको लेके। तो उन्होंने जो है इसमें सुधार लाया है और इसको ठीक कर दिया। कैंडिडेट जो है यहाँ पे आप ओटीआर अपना अच्छे से कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन अच्छे से कर सकते हैं। तो आप लोग जाके एक बार कीजिए और आपका हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है, या आपको अभी भी अगर कोई भी समस्या आ रही है तो आप लोग कमेंट में बताइए। अगर आपका रजिस्ट्रेशन अच्छे से हो पा रहा है तो वो भी आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। बाकी मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।